Hello and welcome to Jwalpa coaching classes. तो बच्चों, इस वीडियो में हम कुछ और organic Conversions करेंगे, कुछ और कंपाउंड्स को कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो, इसके लिए बेटे वही हमारा जो बेसिक सा जो flowchart था, जो इससे पहले वाले वीडियो में भी यूज़ किया था और उससे पहले वाले वीडियो में हमने इसको बनाया था, इसके लिए दो वो बनाए थे, flowcharts बनाए थे, ठीक है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो उनको ज़रूर देखो, ठीक है। तो शुरू करते हैं अभी, एक मिनट, ठीक है। तो पहला है हमारे पास Ethane को Bromo-ethane में बनाना है। किसको बनाना है? Ethane को Bromo-ethane में बनाना है। तो ध्यान रखना, पहले सबसे पहले क्या करो, कन्वर्ट करने से पहले आप क्या करो, पहले इनके स्ट्रक्चर्स बना लो, ठीक है। तो स्ट्रक्चर बनाते हैं। पहला है Ethane. Ethane क्या होता है बेटे? C H three C H two, sorry C H three C H three होता है ethane. C H three C H three होता है Ethane. इसको हमें कन्वर्ट करना है किसमें? Bromo-ethane में। Bromo-ethane होता है C H three C H two B R, ठीक है। तो हमें ऐसे कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, स्टार्ट करते हैं। तो C H three C H three, ये हो गया सी एच थ्री और ये सी एच थ्री। अच्छा, स्ट्रक्चर के फॉर्म में बनाते हैं। चलो स्ट्रक्चर के फॉर्म में बना लेता हूँ इसे। तो ये हो गया सी, ये एच, इधर भी एच, इधर भी एच, और ये सी, इधर भी एच हो गया, इधर भी एच हो गया, इधर भी एच हो गया। इस पे हम जोड़ते हैं बी आर टू, ठीक है। बी आर टू जोड़ेंगे तो बी आर टू जोड़ने से क्या होगा, एक ये बी आर एक एच के साथ एच बी आर के फॉर्म में चला जाएगा, ठीक है। एच बी आर बचेगा क्या, एक जगह खाली बचेगी, वहां पे जाके बी आर लग जाएगा, तो क्या बन जाएगा इस तरीके से, ठीक है। और एक जगह पे क्या लगा लेते हैं बेटे हम, बी आर लगा लेते हैं, ठीक है। तो ये था हमारे पास क्या, Ethane, और ये है बेटे क्या, Bromo-ethane. तो Ethane से कन्वर्ट कर दिया हमने किस चीज में, Bromo-ethane में, ठीक है। तो Ethane कहाँ था, मतलब Alkane कहाँ था हमारे पास, Alkane ये था। Alkane से हमें बनाना था क्या था, Haloalkane बनाना था, ठीक है। Alkane से हमें Haloalkane बनाना था, ठीक है। अच्छा, इसमें दोनों साइड वाले एरोज नहीं लगे इसमें, ठीक है। तो Alkane से हमने क्या बना लिया, ब्रोमो Alkane बना, Bromo-ethane बना लिया Ethane से, ठीक है। चलो नेक्स्ट है Bromo-methane से Propanone बनाना है। क्या बनाना है बेटे हमें, Bromo-methane से प्रोपोन, Propanone बनाना है, ठीक है।
इसको हम पढ़ेंगे, इसको हम बनाएंगे दो स्टेप्स में बनाएंगे, ठीक है, मतलब दो तरीके से इनको बनाएंगे। तो पहले बनाते हैं, चलो पहले तो सबसे पहले Bromo-methane बना लेते हैं। आई थिंक मैंने ब्रोमो ethane बोला क्या, ठीक है, Bromo-methane. Bromo-methane क्या होता है बेटे? Bromo-methane होता है C H three B R, ये Bromo-methane है। इससे हमें बनाना है क्या? प्रोपेनोन बनाना है। क्या बनाना है? प्रोपेनोन। तो प्रोपेनोन क्या होता है? C H three C H three. तो ये हमारे पास Bromo-ethane था, इससे हमें ये बनाना। तो ध्यान से रखना है, कभी भी अगर हमें ये बनाना हो का, का ये कोई भी कन्वर्जन करना हो तो हमें ये पहले सबसे पहले ये बना लेना है कि हमें किस कंपाउंड को किस कंपाउंड में कन्वर्ट करना है। उसके लिए फिर जो भी रूल्स होंगे, जो भी चीज़ें हम अप्लाई करेंगे, वो तो फिर बात की बात है, ठीक है। तो Bromo-methane, Bromo-methane कहाँ पे है? मतलब ये है Haloalkane. इससे हमें बनाना है क्या? इससे हमें बनाना है प्रोपेनोन। प्रोपेनोन यहाँ पे है। अच्छा, देखने वाली चीज़ एक ये है कि यहाँ पे जो हमारे पास जो, अ, Haloalkane है, इसमें सिर्फ एक ही कार्बन है, और ब्रोमो ये जो आपने कीटोन जो बनाना उसमें तीन कार्बन है। कितने कार्बन है? तीन। और Bromo-ethane में कितने कार्बन है? Bromo-ethane में एक कार्बन है। तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, पहले यहाँ पे हमें नंबर ऑफ कार्बन्स बढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है। तो चलो नंबर ऑफ कार्बन्स बढ़ाते हैं। कैसे बढ़ाएंगे? हम इसमें KCN का यूज करेंगे बेटे। किसका यूज करेंगे? KCN का। तो क्या हो जाएगा? C H three B R plus K C N, ठीक है। KCN use किया तो क्या बना? सी एच थ्री और यहाँ पे जुड़ गया सी एन, ठीक है। तो देखो यहाँ पे पहले हमने क्या किया, कार्बन बढ़ा दिया, नंबर ऑफ कार्बन्स बढ़ा दिए। अब नंबर ऑफ कार्बन्स बढ़ाने पे क्या होगा ये बेटे, नंबर ऑफ कार्बन्स बढ़ाने पे क्या होगा, हम, आ, मतलब KCN use करने से क्या होगा, KCN use करने से हमारे पास एक नंबर ऑफ कार्बन बढ़ा दिया जाएगा, बढ़ जाएगा मतलब, ठीक है। तो ध्यान रखना KCN को हम नंबर ऑफ कार्बन्स बढ़ाने के लिए भी यूज कर सकते हैं। और के, और, और किस तरीके से नंबर ऑफ कार्बन बढ़ सकते हैं, और बढ़ सकते हैं बाय Grignard Reagent को यूज करके। तो अब आगे करते हैं इसमें Grignard Reagent यूज। तो C H three R M G X होता ना, एम जी सी एल, ठीक है। तो इस तरीके से हमने बढ़ा दिया। अच्छा, मतलब ये Grignard Reagent यूज कर लिया। अब क्या करेंगे बेटे, अब दिख रहा होगा कि जो ये ट्रिपल बॉन्ड है, इनमें से एक बॉन्ड को हम तोड़ देते हैं, ठीक है, एक बॉन्ड को तोड़ देते हैं। तो चलो तोड़ते हैं। तो सी एच थ्री और यहाँ पे सी डबल बॉन्ड एन और डबल ये टूटेगा और ये वाला बॉन्ड टूटा, एक सी एच थ्री जाके इस पे लग गया, और इस, इस पे एम जी सी एल जाके लग गया, ठीक है। अब हम करेंगे इसका क्या, हाइड्रोलिसिस। क्या करेंगे बेटा इसका हम हाइड्रोलिसिस यूज, हाइड्रोलिसिस करेंगे, ठीक है। तो चलो करते हैं, हाइड्रोलिसिस करेंगे H2O in the presence of H plus, ठीक है। तो क्या होगा, ये जो डबल बॉन्ड दिख रहा है आपको, ये, ये जो डबल बॉन्ड दिख रहा है ये टूट, अ, मतलब ये पहले एक बॉन्ड टूटेगा, ठीक है। तो ये एक बॉन्ड टूटा और इसको थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ठीक है। यहाँ से एक बॉन्ड टूटा और इस पर जाके लग गया क्या, सी एच थ्री सी, ये सी एच थ्री तो ऐसे ही था, इस पे एक ओ एच जाके लग गया एक बॉन्ड टूटने पे। उसी तरीके से दूसरा बॉन्ड भी टूटेगा, इस पे एक ओ एच और लग जाएगा। अच्छा, जो ये एन है, इसके जो दोनों बॉन्ड टूटे हैं उन पे क्या लगा बेटे, उन पे लग गया एन एच टू, मतलब एच टू लग गया, तो ये हो गया एम जी और एन के साथ दो एच लगे और ये सी एल था। अच्छा, अभी देखो क्या है, ये जो, अ, ये है हमारे पास जो ये कंपाउंड मिला है, इस पे दो ओ एच लगे हुए हैं। क्या लगे हुए हैं, दो ओ एच। दो ओ एच लगने की वजह से ये क्या होगा बेटे, अनस्टेबल होगा। तो इसमें से क्या होगा, एक एच टू ओ के फॉर्म में चला जाएगा, ठीक है। यहाँ से एच टू ओ के फॉर्म में निकाल लेंगे हम, तो क्या मिलेगा हमें, यहाँ पे मिलेगा हमें सी एच थ्री सी। इसका देखो यहाँ से ये एच और ये ओ एच चला गया, तो इस कार्बन का बॉन्ड खाली रह गया, इस ओ का बॉन्ड खाली रह गया, उस पर बन गया डबल बॉन्ड और ये इधर सी एच थ्री, ठीक है। तो हमें देखो बनाना किससे बनाना था, हमें बनाना था इससे Bromo-methane से। तो Bromo-methane से हमने क्या बना दिया बेटे, प्रोपेनोन बना दिया। कैसे बनाया हमने Bromo-methane से प्रोपेनोन? पहले हमने क्या किया, नंबर ऑफ कार्बन बढ़ाए, तो नंबर ऑफ कार्बन बढ़ाने के लिए हमने केसीएन यूज कर लिया। फिर हमें एक और कार्बन बढ़ाना था तो हमने यहाँ पे Grignard Reagent यूज कर लिया। जैसे Grignard Reagent यूज किया उसके बाद हमने हाइड्रोलिसिस किया, हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस में एच टू ओ जोड़ दिया आपने। जैसे ही एच टू ओ ऐड किया तो इस कार्बन पे दो ओ एच लग गए थे जो कि अनस्टेबल हो जाता है, तो अनस्टेबल हो गया था। तो अब हमने क्या किया इसको, आ, बेटे इसका हमने क्या कर दिया, इसका हमने इसमें से एक वाटर का मॉलिक्यूल निकाल लिया और हमें मिल गया क्या, प्रोपेनोन, ठीक है, प्रोपेनोन मिल गया। और इसका कॉमन नेम एसीटोन भी होता है, ध्यान रखना, कहीं अगर एसीटोन में भी कन्वर्ट करने को आता तो इसी तरीके से करोगे, ठीक है। तो मैंने क्या कहा था कि इस पे हम दो मेथड पढ़ेंगे, एक मेथड तो ये था, दूसरा मेथड, तो दूसरा मेथड भी बना लेते हैं अभी, अभी बनाते हैं दूसरा मेथड इसके लिए, ठीक है। तो पहले इनको रब कर देता हूँ, बाकी उनको, चलो दूसरा मेथड देखो, दूसरा मेथड क्या है इसका। देखो यहाँ पे हमारे पास Haloalkane, Haloalkane से हम बनाते हैं क्या, हम यहाँ से जाते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड बनाते हैं। क्या बना देते हैं बेटे, कार्बोक्सिलिक एसिड बना देते हैं, और फिर कार्बोक्सिलिक एसिड से हम कीटोन बना देते हैं। तो चलो देखो क्या करने वाले हैं हम, पहले हम कार्बोक्सिलिक एसिड बनाएंगे। तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनाने के लिए सेम ये वाला मेथड तो यूज करेंगे, C H three B R, इसमें के सी एन ऐड किया तो हमारे पास क्या कंपाउंड मिला, ये मिला C H three C N, ये मिल गया। अब इसका क्या करना है, इसका हमने करना है हाइड्रोलिसिस, ठीक है। तो पिछले वाले स्टेप में हमने Grignard Reagent यूज किया था, लेकिन इस समय हम इसका हाइड्रोलिसिस करते हैं, ठीक है। तो हाइड्रोलिसिस करेंगे तो क्या होगा, पहले एक बॉन्ड टूटेगा, फिर दूसरा बॉन्ड टूटेगा, फिर तीसरा बॉन्ड टूटेगा, इसी तरीके से तीनों बॉन्ड टूटेंगे तो क्या मिलेगा हमें, सी एच थ्री, पहले एक बॉन्ड टूटा, इस पे जाके ओ एच लग गया, और एन पे जाके क्या लग गया, एन पे जाके एच लग गया। मैंने डायरेक्ट तोड़ दिया है तीनों बॉन्ड, ठीक है। अब दूसरा ओ एच आके लगेगा, एक एच इस पे जाके लग जाएगा, फिर तीसरा मतलब तीसरा बॉन्ड टूटा, उस पर आके ओ एच लगा, फिर इस पे एच लग गया, तो ये तो सेपरेट हो गया ये वाला पार्ट, ठीक है। अब जो हमारे पास जो कंपाउंड मिला इसमें क्या बेटा, एक से ज्यादा क्या है इसमें, एक से ज्यादा ओ एच ग्रुप लगे हुए हैं, और एक से ज्यादा ओ एच ग्रुप कैसा होता है, अनस्टेबल होते हैं, तो इसमें से क्या होगा, एक एच टू ओ का मॉलिक्यूल निकल जाएगा, ठीक है। यहां से एच टू ओ का मॉलिक्यूल निकल गया, यहां से एच टू ओ का मॉलिक्यूल निकल गया। अब आपके पास क्या मिला, सी एच थ्री, ये है आपके पास एसिटिक एसिड। देखो इसका जो एक ओ था, इसका एक बॉन्ड खाली था, इस कार्बन का एक बॉन्ड खाली था, इन्होंने आपस में डबल बॉन्ड बना लिया, ठीक है। तो ये आपको मिल गया एसिटिक एसिड या फिर इथेनोइक एसिड। लेकिन हमें बनाना क्या था, हमें बनाना है कीटोन। क्या बनाना है बेटे, कीटोन। अब कीटोन अगर आपको flowchart याद हो तो कीटोन बनाने के लिए हमने क्या किया था, कीटोन बनाने के लिए हमने इसके दो मॉलिक्यूल्स यूज किए थे एसिटिक एसिड के। क्या यूज किए थे, दो मॉलिक्यूल्स यूज किए थे, ठीक है, दो मॉलिक्यूल्स यूज किए थे in the presence of M N O at 300 degree centigrade. तो ये मिल जाएगा हमें क्या, C H three C H मतलब सी डबल बॉन्ड ओ और सी एच थ्री। तो ये मिल गया हमें क्या, प्रोपेनोन मिल गया बेटे। क्या मिला ये, प्रोपेनोन। तो एक बार फिर से देखो, पहले हमारे पास क्या था, Bromo-methane था। तो हमने क्या करना था, हमें नंबर ऑफ कार्बन बढ़ाना था, तो हमने नंबर ऑफ कार्बन बढ़ाने के लिए के सी एन यूज किया, यहाँ पे सी एन ऐड हो गया। अब इसका क्या किया, इसका हाइड्रोलिसिस किया। इसका हाइड्रोलिसिस करने पे क्या हो गया, इस पे इसके जो ये तीनों बॉन्ड्स थे ये ब्रेक हो गए और इन पे ओ एच जाके लग गया। अब इन तीनों पे ओ एच लगा, एक ही कार्बन पे एक से ज्यादा ओ अनस्टेबल होता है, तो ये, अ, इसमें से एक वाटर का मॉलिक्यूल निकाल लिया और ये मिल गया हमें एसिटिक एसिड। क्या मिला बेटे, एसिटिक एसिड। ठीक है, तो अब हमने क्या यूज किया, एसिटिक एसिड के दो मॉलिक्यूल्स यूज किए in the presence of M N O at 300 degree centigrade, तो हमें मिल गया क्या, प्रोपेनोन। ठीक है, तो देखो मैं यही चीज आपको समझा रहा हूँ कि बेटे इस, अ, जो ये कन्वर्जन है इन्हें सीखने से पहले आप जो ये flowchart आपको सिखाए थे उनको जरूर देखो, क्योंकि अब जैसे डायरेक्टली मैंने यहाँ पे एम एन ओ यूज कर लिया at the, uh, at 300 degree centigrade, तो वो वहां पे समझा रखा है, flowchart में समझाया हुआ है, भले इसमें मेंशन ना किया हो, देखो यहाँ पे इस वाले में मेंशन ना किया, नहीं किया हुआ है, लेकिन वहां पे मैंने आपको समझाया हुआ है यही चीज। ठीक है, तो आप आगे बढ़ने से पहले उन flowcharts को पहले तैयार कर लो, तभी जाके आप आगे बढ़ पाओगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, But-1-ene to but two ene, मतलब है ये दोनों के दोनों क्या है, Alkene ही है बेटे, क्या है ये, Alkene ही है दोनों के दोनों Alkene ही है, लेकिन Alkene कैसे, एक But-1-ene है, एक ब्यूट टू ईन है। तो पहले स्ट्रक्चर बना लेते हैं, तो स्ट्रक्चर बनाते हैं तो क्या आएगा, सी, बाकी जगह हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ भी हाइड्रोजन, यहाँ भी हाइड्रोजन, इधर भी हाइड्रोजन, इधर भी हाइड्रोजन, इस पे इधर हाइड्रोजन और इस पे दो हाइड्रोजन। ठीक है, तो ये है But-1-ene। अब But-1-ene से बनाना है बेटे हमें क्या, ब्यूट टू इन। तो ब्यूट टू इन कैसा होता है, बाकी जगह हाइड्रोजन लगे हुए हैं। ठीक है, ध्यान रखना कार्बन के चार बॉन्ड होने चाहिए, ये बनाना है हमें। तो But-1-ene से हमें बनाना है क्या, ब्यूट टू इन बनाना है। ठीक है, अब सुनो अब कैसे करेंगे अब हम इसमें, पहले तो, अ, But-1 ई, ये Alkene है, तो Alkene से पहले हम बना देते हैं Haloalkane. क्या बना देते हैं, Haloalkane. फिर Haloalkane से वापस से Alkene बना लेंगे, लेकिन क्या क्या करेंगे इसमें देखते हैं। <clears throat> चलो लिखते हैं, तो हमारे पास कंपाउंड है C H three C H two C H C H two. ठीक है, इस पे हम यूज कर लेते हैं एच बी आर। क्या यूज करते हैं, एच बी आर। ठीक है, एच बी आर यूज कर रहे हैं, ध्यान रखना क्या यूज कर रहे हैं बेटे, हम एच बी आर यूज कर रहे हैं। एच बी आर यूज करने पे क्या होगा, ये जो बी आर है ये जाके किस पे लगेगा, ये इस पे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमने क्या यूज किया हुआ है, simple H B R use किया हुआ है। तो ये मिल गया हमें C H three C H two, ये हो गया सी एच, यहाँ पे बी आर जाके लग गया और यहाँ पे सी एच और एक एच जाके यहाँ पे लगा। ध्यान रखना ये क्या मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से जो बी आर है वो उस कार्बन पे लगता है जिस पे कम हाइड्रोजन होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हाइड्रोजन कम इसी पे थे, तो ये जो बी आर है वो इस पे आके लग गया, इस वाले कार्बन पे, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब देखो हमारे पास Haloalkane मिल गया। क्या मिल गया बेटे हमें, Haloalkane मिल गया। अब Haloalkane मिल गया तो अब क्या करेंगे, Haloalkane से हमें Alkene बनाना है। Haloalkane से Alkene बनाना, तो क्या यूज करते थे हम, हम यूज करते थे aqueous, sorry alcoholic K O H use करते थे। क्या यूज करते थे, alcoholic K O H. Aqueous K O H use करेंगे तो Alcohol मिलेगा हमें, ठीक है। तो अब क्या होगा, C H three C H two C H, एक ये कंपाउंड मिलेगा और एक दूसरा कंपाउंड भी मिलेगा। वो दूसरा कंपाउंड क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेजर प्रोडक्ट होगा ये होगा मेजर प्रोडक्ट। ये क्या होगा बेटे, मेजर प्रोडक्ट ये होगा, और ये क्या होगा, माइनर प्रोडक्ट। माइनर मतलब इसकी मात्रा बहुत कम होगी इसकी, ठीक है। और मेजर प्रोडक्ट यही होगा, और हमें बनाना ही यही था। तो क्वेश्चन में यही पूछा हुआ था कि भैया But-1-ene से बनाओ क्या, But-2-ene। तो देखो But-1-ene से हमने बना दिया But-2-ene। तो क्या किया, पहले हमने Alkene में कन्वर्ट किया, फिर Alkene को वापस, सॉरी Alkene से हमने क्या किसमें बनाया, Haloalkane में बनाया, और उसके बाद वापस हमने उसको कन्वर्ट कर दिया किसमें, Alkene में कन्वर्ट कर दिया Haloalkane से, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Propene to propan-1-ol। Propene, propene कहाँ है, प्रोपीन है आपका मतलब Alkene है। आपको क्या बनाना है, प्रोपेन वन ऑल मतलब Alcohol बनाना है। क्या बनाना है आपको, Alcohol बनाना है। तो प्रो, ठीक है, तो पहले इनका आगे बढ़ाने से पहले पहले इनका स्ट्रक्चर बना लेते हैं। तो प्रोपीन क्या होता है बेटे, C H three C H C H two, इससे हमें बनाना है क्या, propan-1-ol, C H three C H two C H two O H, इस तरीके से।
H, ठीक है, ये बनाना हमें। अब देखो तो पहले हम हेलो, ये जो Alkene है इससे कन्वर्ट करेंगे Haloalkane में। अब जरा ध्यान से सुनना, हाँ देखो जब हम एल, Alkene को Haloalkane में कन्वर्ट करेंगे तो हमें हेलोजन ऐड करना है। तो ध्यान ये रखना है कि जो हमारा हेलोजन ऐड हो वो कौन से वाले कार्बन पे हो, इस वाले कार्बन पे हेलोजन ऐड हो। क्यों हो इस वाले कार्बन पे? क्योंकि भैया इसी पे हमें OH जाके लगाना है आगे, ठीक है। तो चलो करते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास सी एच थ्री, ठीक है, इसमें हम ऐड कर रहे हैं H B R in the presence of peroxide. किसकी प्रेजेंस में बेटे? परऑक्साइड की प्रेजेंस में, पर ऑक्साइड की प्रेजेंस में। अब परऑक्साइड की प्रेजेंस में क्या होगा कि ये जो बी आर लगेगा वो उस पर, लेकिन ध्यान रखना अगर मैं परऑक्साइड यूज ना करता तो वो बी आर ने यहाँ पे लगना था इस वाले पे, ठीक है। लेकिन मैंने परऑक्साइड यूज किया तो एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से होगा, और क्या बनेगा हमारे पास कंपाउंड, ये बनेगा C H three C H C H two और ये बी आर और जो एक और एच आके लगा वो इस पे लगा, ठीक है। अब देखो ये हमारे पास क्या मिल गया बेटा, यहाँ पे हमें मिल गया क्या, Haloalkane मिल गया, ठीक है। अब इससे इस पे हम यूज करते हैं एक्वस के ओ एच। क्या यूज करते हैं, एक्वस के ओ एच। अगर एक्वस के ओ एच यूज करेंगे तो ये जो बी आर है इसको कौन रिप्लेस कर देगा, इसको ओ एच आके रिप्लेस कर देगा, और ये हो जाएगा C H three C H two, ठीक है। ये कार्बन, ये हाइड्रोजन ये हो गया टू, और ये हो गया C H two O H. तो ये हो गया प्रोपेन वन ऑल। ये क्या है बेटे, प्रोपेन वन ऑल। ध्यान रखना अगर by chance propane two ol बनाना होता तो यहाँ पे भी हम ऐसे ही करते, लेकिन यहाँ पे परऑक्साइड की जगह, मतलब परऑक्साइड यूज नहीं करते, परऑक्साइड यूज नहीं करते तब ये अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ रूल होना था, और ये जो बी आर था इसने यहाँ पे लगना था, और फिर ओ एच ने भी जाके यहीं पे लगना था, जैसे इस वाले बी आर को रिप्लेस किया ना उसने ये वाले बी आर को फिर रिप्लेस करना था, ठीक है। तो प्रोपीन से प्रोपेन वन ऑल बन गया ये हमारे पास, ठीक है। चलो अगला करते हैं। चलो नेक्स्ट है हमारे पास वन ब्रोमो प्रोपेन से टू ब्रोमो प्रोपेन बनाना। तो पहले वन ब्रोमो प्रोपेन क्या होता है बेटे, वन ब्रोमो प्रोपेन होता है C H three C H two C H two B R. इससे हमें बनाना है टू ब्रोमो प्रोपेन। तो टू ब्रोमो प्रोपेन क्या होता है, टू ब्रोमो प्रोपेन होता है C H three C H C H three B R, ये ठीक है। मतलब हमें ये जो हेलोजन है इसकी पोजीशन चेंज करनी है, ठीक है। तो देखो कैसे करते हैं, पहले हम Haloalkane से बना लेते हैं Alkene, फिर Alkene से वापस Haloalkane बना लेंगे, ठीक है। तो बनाते हैं, तो C H three C H two C H two B R, इस पे मिलाते हैं, इस पे मिलाते हैं बेटे हम अल्कोहलिक के ओ एच। क्या मिलाते हैं, alcoholic K O H. Alcoholic K O H मिलाएंगे तो क्या मिलेगा, C H three C H और double bond C H two, ठीक है। तो ये मिल गया हमें क्या, Alkene मिल गया। अब हमें क्या करना है, जो ये बी आर है, ये जो बी आर है यहाँ से इस वाली पोजीशन पे लगाना है, तो इसमें हम directly H B R use कर लेते हैं। क्या यूज करते हैं, एच बी आर ऐड कर देते हैं इसमें, ठीक है। अब एच बी आर ऐड होगा तो ये किसके अकॉर्डिंग होगा, ये होगा मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से होगा। तो मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से होगा तो C H three C H B R C H three, ठीक है। तो देखो हमारे पास क्या था, वन ब्रोमोप्रोपेन, अब मिल गया हमें क्या, टू ब्रोमोप्रोपेन मिल गया, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम बच्चों हम इतना ही करेंगे, इतना ही कन्वर्जन्स करेंगे। आप इस वीडियो को देखो किस तरीके से यूज करोगे, आपको स्टार्टिंग में नाम तो मिल जा रहा है ना, ठीक है। आप क्या करो, वीडियो पॉज करो और उसको अपने आप से बनाने की कोशिश करो। अगर अपने आप से बन गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं बना तो हेल्प के लिए आप क्या करोगे, इसको वीडियो को कंटिन्यू करो, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बच्चों इतना ही करेंगे, नए वीडियो में मिलेंगे कुछ और कन्वर्जन्स के साथ। तब तक बने रहिए Jwalpa Coaching Classes के साथ। Okay students, bye bye.